कि वीडियो में आज मैं जाने के निफ्टी बैंक निफ्टी एंक इंट्र डिस्टॉक्स कर तुस्डे के लिए ठीक है सो आज मार्केट था बिल्कुल साइडवेज पूरा उपर नीचे फिर भी आज हमने प्रॉफिट कमाया है यहां पर आप दिखेंगे तो सो यह सिर्फ वन करते हैं तो मैं स्कैल्पिंग करता हूं और मैंने जो स्ट्राइज बताई है जो सेटप्स बता है उसी को मैं फॉलो करता हूं चाहिए मार्केट कितना भी साइडवेज हो आपको दो-तीन सेटप्स मिली जाएंगे स्कैल्पिंग करने के लिए और आप सिर्फ एक लॉट में यह तो माने लिए कि मल्टिपल ट्रेड्स हैं आप सिर्फ एक ट्रेड में भ ट्रेड और जो पसंद आ है उसमें आपको आपको कमफटर हो सकते हैं सबको यह नहीं कि दस कि दस आप यूज कर सकते हैं चलिए जानते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी का एंस तो यहां पे सिधा अपने थम्दम में देखा होगा पी पी जो मैं आइधिंग चाहर पांच द तो अगर यूएस मार्केट 1% डाउन है तो हम और हमारा डाटा क्या बोल रहा है कि भाई 41,500 पे क्या है 41,500 पे है कॉल राइटिंग कॉल लो आई है 26 लाख पूटो आई है 15 लाख यानि कि क्या हुआ सिधा सिधा यह है और थोड़ा सा ओवराल लो आई भी थोड़ा सा बेर ठीक है तो यह है आपका पहला चीज यूएस मार्केट डाउन यूएस फीचर डाउन है और आपका निफ्टी बैंक का डाटा नेगटीव है और कुछ लेवल्स देख लेते हैं तो बहुत असानी साथ में निकाल सकते हैं कि बैसिकली जहां पे मार्केट ने सपोर्ट लिया है अगर अगें इसको मैं शेर किया मैंने कोर्स में ताब को पता हो कि भाई जब भी स्टी प्यार वायड होता है मार्केट में भी साइडवेज रहता है प्लस और भी बहुत सारे स्टाइज रही हैं सीपी आल को लेके सो इसको भी आप देख सकते हैं यूसफुल होगा तो अगर मार्केट फ्लैट खुलता है मान लेजिए भगवान की दया से भाई की एक अच्छा फ्लैट मार्केट ओपनी हो जाता है तो तो बहुत अच्छा होगा कि आपको उपर का भी सेटप मिल जाएगा अब उपर का प्रॉल्म क्या है क्यों उपर आपको सस्टेन उसको जब तक नहीं हटेंगे भागेंगे नहीं जब तक मार्केट उपर जाएगा नहीं तो जब तक वैर जाएंगे नहीं इसल Cruz करतें तो में इसको कैसे डाटप z प्रेंडिंग करते हैं ब्दे करמה करते हैं चले यह वैब छया प्चा है तो एक वन क्लिक भी वह वी अच्छा है स्काइल पें लिए कुपन कोर्ट सोगे लिंग में वहां से आप देख सकते हैं प्रोशन नहीं कर रहा हूं जो यूज करता हूं बताता हूं जी करता उधन यूज करता हूं तो यहां पर यह रिस्टेंस आपका इसके उपर सश्टेन क करना चाहिए पंदर केंडल क्लोज होना ही चाहिए और प्यूर क्लीन केंडल होना चाहिए तभी तो कॉल राइटर्स भागेंगे तभी तुम उनके अंदर डर आएगा कि अब छोटा मतलब डोजी सा केंडल बनेगा उनको कुछ परक नहीं बरेगा वह रोक आपस गिरा हैं मैं भी एक इर्ड गैंडल देखके यह पूरा एरिया ही सेलिंग जोन अभी ठीक है 41 थाउज़न से लिए 41500 से पूरा एरिया ही सेलिंग जोन रहे लिए अगर नहीं होता है मार्केट में भी फ्लाट होके इसके उपर सस्टेंड करता है फिर आप बाइंग लिए जा सकत विडियो को लाइक कर दिजिए समनल से कुछ नहीं होता है यहां पर देखिए यहां पर क्या है यहां पर है नीचे के लेबल तो यहां पर तो यहां पर यहां पर यह तो मार्केट हमारा नेगिटिव जा सकता है हम 41,200,100,41,000 भी देख लेंगे और 41,000 एक अच्छा सपोर्ट भी बनेगा तो यहां पर हमारा मार्केट कल आ सकता है गैप डान हो जाता है जो दिख रहा है तो यही आपका रेजिस्टेंस एरिया है इस एरिया में अगर कोई भी रेड कैनल बनता है तो आप सेलिंग कर सकते हैं फिर से मार्केट नीचे गिरेगा मेरी अवाज बैठ रही है ओके सो यह आपके कुछ लेबल्स है निफ्टी बै इनको आप देख सकते हैं आए बात करते हैं अगर निफ्टी के नीचे करता है नीचे जाता है तो आप में भी 640 देख सकते हैं ठीक है डाटा तो नेगिटिव अच्छ डाटा क्या है आपका जो रिश्टेंस एटीन थाउसे ने पूरा उपर करें नाइन हंड्रेड एट हंड्रेड रिश्टेंस बना हुआ है शौरी तो यहां पर देखेंगे पर i7 So, basically का पर निकल गा रहा है निफ्टी में लेकिन लमबे-लमबे कॉल राइटरस बैठे हुए हैं मतलब कॉल राइटिंग हो रही हैं तो अगर को देख सपस्पर्ण करते को पर कमें करते हैं तो उननका तो अलंका तक ए है तो यहां पर अगर 720 के निचे निकलता है तो आप 680 देख सकते हैं ठीक है निफ्टी में 40-50 में का मुम्मेंट बहुत है और मैं निफ्टी में मैंने स्टाइज होता ही है जो मेरा वन मिनिट का सेटप है वो अच्छे से काम करता है अगे मैंने उसको इसमें क्या हुआ है सो यहां पर दिखेंगे तो आज मुझे पता था कि अंधी करना है अगर सी प्यार मार्कें हो सकता है बेरिश मतलब साइड़ेश और यहां पर आगर करना है तो बाइंग में तो क्या ही पूलेंग में थे नहीं 75 के उपर बाइंग कीजा सकती है डाटा को देखके ठीक है अधर्वाइस बाइंग में क्या ही बोलेंगे सीधा 18,000 के उपर ही बाइंग कीजेगा लंबे के लिए या फिर आप वही ठीक है या फिर आप यहां पर भी कर सकते हैं 860 के उपर और इसके लिए डाटा देखना पुड़ेगा क्योंकि बाइंग में मार्केट है डाउंट्रेंड में ठीक है अगर 860 के उपर ग्रेंग के लिए डाटा पॉस्टिव होता है मतलब तो फिर आप बाइंग के लिए जा सकते हैं एक और सेटप देखेंगे तो यहां पर मुझे दूर से नजर आ रहा है कि एक ट्रेन लाइन सेटप बन रहा है तो इसको ब्लैक करते हैं और सब मेरे को तो लग रहा है देखते हैं मार्केट क्या करता है क्योंकि ज्यादा तर पैसा बेरी साइड ही बनता है ठीक है तो यहां पर आपको जाना है तो यह 500 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी होगा वाई डाटा पर आप ऐसे मदब चार्ट से पता कर लग सकते हैं कहां पर यह डाटा है ठीक है अगर धनी उसकरते हैं तो उनके चार्ट पर भी ऐसे ऑप्शन चेन है ठीक है तो उसको भी आप यूज कर सकते हैं तो 500 के उपर इसमें खड़डारी की जा सकती है और इसके नीचे बिकवाली की जा सकती है ट्री थाटी के नीचे फिन हो सकता है इसलिया कर सकते हैं इसमें लिकैटी कम होती है लेकिन थोटा होगा होगा तो थोटा सा मुउफ्स मिलेंगे और अगर स्केलपिंग करते हैं इसमें थोड़ा सा लंबा व्यू रखिए एक दू घंटे का आए कुछ देख लेते हैं सो स्टॉक्स पहला स्टॉक है वोल्टास तो वोल्टास में हम बाइंग का सोच रहे हैं क्यूं क्यों कि अपने एक रेजिस्टेंस पे खरा हुआ है तो यहां पे अगर वोल्टास एक ट्वन्टी सेवन को क्रैक कर देता है तो हम वोल्टास में 850 भी कल देख सकते हैं इंट्राडे के दिन आज श्रॉक्स टेजर से अच्छा पैसा कमाया होगा और सेलर से अच्छा पैसा कमाया होगा इंडेक्स में टीवेस मोटर्स में भी हम करने का सोचेंगे क्योंकि अभी उपर जा सकता है यहां पर जो एक प्राजेक्शन नेवल है इसके उपर अगर सस्टेन करता है 1060 के उपर तो आप इसमें बाइंट कर सकते हैं विदा स्टॉप लॉस ऑब आराउंड 10 रूपीज टार्गेट होगा आपका 1080 and 1100 यह भी हो सकता है इसमें वोल्टास में यहां पर देखेंगे देखेंगे वॉल्लिम भी आई है अगला स्टॉप फिर समया ट्रेंड ब्रेकाउट नहीं हो पाया जब ब्रेकाउट होगा तो अच्छा कासा मूब आएगा अगर यह 12.42 के उपर क्रॉस कर देता है तो ट्रेंड हमारा उपर जा सकता है अगें वही स्टेम लेबल सो होंगे 12.52 प्लस 12.70 अटी भी हम जा सकते हैं टाइटन सो टाइटन में एक बरा सा बिलिश अंगल्फिंग के बाद बना है एक छोटा सा कैंडल सो यहां पर हम सिर्फ उपर जाने का सोचेंगे मार्केट स्टॉक्स में यहां पर अगर थोड़ासा एक्स्पेंसिव स्टॉक है 2480 को ब्रेक कर देता है तो टाइटन हमारा आपको 2520 भी दिख सकता है और भी 2500 डिवल्स के भी दिख सकते हैं सब्सक्राइब कर देखेंगे और आप इसको ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं सो यह आपका कुछ लेवल्स हैं सब्सक्राइब को समझ में आया होगा निफ्टी बैंक निफ्टी एन कुछ स्टॉक्स सो थाइंग वोचीं अगर आपने कोटक नियम अकाउंट नहीं खुले तो ख सब्सक्राइब कर दो कर से उनके साथ रहें ठीक है सो थैंक वोचींग सीविंदा एक्स वीडियो